वल्कम बेक गाईस आज हम लोग खेलने जा रहे हैं इंडियन बाइक ड्राइवंग 3D चीट को डाइल करेंगे हम लोग यहाँ पर 40-40 तो हमारे सामने आ चुका है टैंक लेकिन मुझे लगता है टैंक नहीं हम लोग कुछ और ड्राइब करते हैं तो इस तरफ आते हैं और यह यहाँ पर हम लोग डाइल करेंगे 88-88 और जैसे हमने 88-88 डाइल किया तो हमारे सामने आ चुका है हमर ओके इसका मैं कलर चेंज कर देता हूं अच्छी तरीके से मैं देख लेता हूं मुझे कौन सा कलर चाहिए यलो रहने देते हैं इसके अंदर हम लोग बैठ चुके हैं अ क्या मैं मेरा वहिकल देख रहे हो क्यों ही खतरनाक तरीके से उपर आपसमान में फ्लाइ करा उतना उपर तो नहीं गया लेकिन जंप तो करा और लेंबरगीनी पूरी तरीके से डिस्ट्रॉय हो गया आगे बढ़ते मैंने साने बुगाटी है ओके इसे मैंने टकर मारा उसे काफी खतरनाक तरीके से डामेज बढ़ा या ओडी है इसे भी मैंने काफी खतरनाक तरीके से टकर दिया इसके सामने जो भी पोल आता है या फिर कोई भी ट्री आता है उसे तुरंत ही चुटकियों में अटा दिया जाता है और यहाँ पर क्या खतरनाक तरीके से हम लोग यह पे टकर मारे देख रहे हो और यहाँ पर एक टकर के साथ हम लोग इस तरफ आ चुके हैं अपने वेहिकल को हम लोग क्या करेंगे उस तरफ लेकर चलते हैं और अब देखते हैं कि मुझे क्या करना है ओके मेरे सामने जो भी आता है मैं उसे डिस्ट्रॉइ कर सकता हूँ ओके और ये टकर सबसे ज्यादा मुझे लाजवाब लगा देख रहे हूँ कितनी बार गारी इधर से उधर हुआ बहुती ज्यादा खतरनाक तरीके से ये क्या मैं मेरा केरेक्टर भी नीचे गिर चुका है अब हम लोग क्या करेंगे फड़ा पड़ से उठ जाते हैं हमारे केरेक्टर को काफी जदा डैमेज हुआ है तो अगली बार मुझे धियान रखना होगा क्योंकि हो सकता हमारा गेम ही बस्टेड हो जाए यहाँ टाइप करेंगे आठ हजार तो हमारे सामने आच चुका हेलिकॉप्टर अभी हम लोग हेलिकॉप्टर को ड्राइब करेंगे इसका हम लोग कलर बिल्कुल भी चेंज नहीं कर सकते हैं पहले का कलर का फिजदा ओसम था लेकिन ये कलर उतना ज्यादा अमेजिंग नहीं है तो अच्छी तरीके से चलते हैं उसके बाद देखते हैं क्या सीन होता है और हमें अपने हलिकॉप्टर को सामने की तरफ लेकर जाना है और मुझे इस दोनों जो यहाँ पर विल्डिंग है इसके बीच से लेकर जाएंगे फड़ाबर चलते हैं और राइट इस तरफ हम लोग आ चुके हैं अपना हलिकॉप्टर लेकर इसे हम लोग कहीं भी लेंड करा सकते हैं वैसे जब से जेट पेक आया है तब से हलिकॉप्टर बहुत ही ज्यादा कम यूज होता है क्योंकि जेट पेक की मदद से हम लोग कहीं भी तुरांत ही पूरी तरीके से take up कर सकते हैं और साथ में stay भी कर सकते हैं लेकिन helicopter में ऐसा नहीं होता है लेकिन फिर भी helicopter में animation की वज़ए भी थे हम लोग देख सकते हैं कि helicopter का animation है वो काफी जदा अलग है मतलब सबसे ज़ादा अलग helicopter का animation है जिसकी बराबरी jat pack कोई भी जेट पक कर नहीं सकता इसलिए हम लोग यहाँ पर helicopter को चलाना काफी जदा पसंद करते हैं और यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे helicopter को land कराते हैं photo works हम लोग land कराते हैं उसके बाद देखते हैं क्या scene होगा नीचे land कराते हैं okay land कराया यहां से उतर चुके हैं अब हमें कोई नया चीट को डालना होगा तो यहां डालते हैं फड़ापट से 90-90 तो हमारे सामने आ चुका है थार अब हम लोग थार के ड्राइब करेंगे और देखते हैं थार में कितनी एबिलेटी है यह कितना स्ट्रॉंग है या फिर कितना वीक है हम लोग सारा चीज़ देखेंगे ओके यह हार्ट चीज़ को बिल्कुल भी हिट नहीं कर सकता है उसके बाद देखते हैं अभी मुझे क्या करना है सोचना पड़ेगा और काफी स्पीड हम लोग कुछ इस तरीके से किये ओके किया मैंने यहां पर मेरा जो थार है वो पलटने वाला था बहुत ही जियादा ओके फड़ा पर चलते हैं एक बार और चलेंगे ओके एक बार और टकर मारते हैं क्याई हम लोग भी इसे टकर मारे देख रहे हो काफी खतरनाक तरीके समलोग ने इसे टकर मारा और अभी तक भुगाटी मेरे आगे है और इसे काफी तेज तरीके समलोग लेकर जाएंगे और यहाँ पर काफी तेज तरीके से ले जा रहे हैं और यहाँ पर जंब करके क्या मैं यह बुगाटी अभी तक मेरे पिछे पिछे आ रहा था इसे सामने की तरफ लेके चलते हैं ओके अभी देखना क्या होगा यह पूरी तरीके से कंप्लीट नहीं कर पाया क्योंकि इसका स्पीड जो था उतना था नहीं अगर स्पीड होता तो काफी बहतरीन तरीके से हो सकता था लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं हुआ और अभी तक आप लोग ने लाइक किया फिर नहीं लाइक नहीं किया होगा लाइक कर लो सब्सक्राइब नहीं किया होगा सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ओल पर सेट करो ओके ओल राइट और यहाँ पर हम लोग टाइप करेंगे एक हजार तो हमारे सामने आ चुका है फॉर्चुनर और राइट इसके अंदर भी बैठ चुके हैं ओके फटावर समय से सामने की तरफ लेकर चलता हूं उसके बाद देखते हैं क्या सीन होता है और हम लोग काफी तेज तरीके से जा रहे हैं अपने फॉर्चुनर को लेकर और ये भी कुछ ज्यादा है स्ट्रॉंग है बहुत ही ज्यादा स्ट्रॉंग है और देख लेते हैं क्या सीन होता है कितना देर लगता है फिर कितना देर नहीं लगता है हम अपने वहिकल को लेकर इस तरफ तो आ चुके है ये वहिकल भी काफ ज़्यदा हाट है ये भी ट्री को डिस्ट्रॉय कर देता है लेकिन इसका जो स्पीड है वो काफ ज़्यदा स्लो है और उसका वज़ा है ये SUV है इसलिए इसका जो स्पीड है बहुत ही ज्यादा स्लो है मतलब कुछ ज्यादा ही स्लो है कुछ ऐसा सीन है और राइट वेक आउट करके मैं फिर से ट्रॉय करता हूँ देखते हैं क्या होता है और यहाँ पर हम लोगोंने सारे केरेक्टर को डिस्ट्रॉय किया आगे चलते हैं फड़ाबर्से और यहाँ पर हम लोग आ जुके हैं उसके बाद इस तरफ चलेंगे फड़ाबर्स आगे क्यों चलते हैं उसके बाद देखते हैं क्या सीन होगा और अभी तक आप लोग ने लाइक नहीं किया होगा फड़ाबर्स लाइक कर लो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को भी आल पर जरूर से सेट कर देना ओके